नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे तीन वैरायटी के पौधे जिन्हें पानी में कटिंग से परमानेंट रूप से उगाया जा सकता है। सबसे पहले पोथॉस, इस पौधे को आमतौर पर मनी प्लांट भी कहा जाता है। मैंने अपने दोस्त से कुछ कटिंग ली थी। एक है मार्बल पोथॉस, दूसरा है गोल्डन पोथॉस, तीसरा है मंजुला, जिन्हें मैंने मिट्टी में डाल दिया था। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि सभी बहुत अच्छा कर रहे हैं। कई बार लोग कहते हैं कि उनका मनी प्लांट अच्छी तरह से विकसित नहीं होता है और वह मर जाता है। याद रखें कि इन पौधों को इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट की आवश्यकता होती है। कुछ लोग उन्हें बहुत कम रोशनी में रखते हैं और इसलिए वे अच्छी तरह से विकसित नहीं होते हैं। इसके अलावा मैं यह सलाह दूंगा कि सप्ताह में एक बार हमेशा बोतल का पानी बदल दें। हालांकि मैंने इस पानी में कोई उर्वरक नहीं मिलाया है, यह सिर्फ सादा पानी है। मैं आपको दिखाऊंगा कि इस पौधे की कटिंग कैसे की जाती है। नोड ढूंढें, बस कुछ सेंटीमीटर नीचे काटें और पानी में डालें। बहुत सरल है। दूसरी किस्म है फिलोडेंड्रन। यहां मेरी दो किस्में हैं, एक है फिलोडेंड्रन मिकैंस और दूसरी है ब्रासील, फिर से बिल्कुल मनी प्लांट की तरह। ये दोनों ही कटिंग से उगाए जाते हैं और इन्हें बहुत अच्छी इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट की आवश्यकता होती है। पानी बदलने और कटिंग लेना मनी प्लांट की तरह ही एक प्रक्रिया है। तीसरा है सिंगोनियम है। मैं आपको इसे काटने की प्रक्रिया भी दिखाऊंगा। नोड या मोटा तना ढूंढें और काटें, फिर इसे बहुत ही सरलता से पानी में डाल दें। जैसा कि वे कहते हैं, यदि आपकी इच्छा हो तो आप कहीं भी पौधे उगा सकते हैं, भले ही हमारे पास कोई जगह ही न बची हो। अगर आपकी इच्छा है तो आप इसके लिए जगह-जगह बना ही लेंगे। मैंने अपने अपार्टमेंट के लिफ्ट रूम का उपयोग वाटर प्रोपगेशन के रूप में किया है। अब अधिकांश पौधों को पानी में प्रचारित किया जा सकता है और मैंने कटिंग को मिट्टी में डालने की तुलना में पानी के साथ बहुत अच्छे परिणाम देखे हैं। शायद क्योंकि मेरा वातावरण शुष्क है, इसलिए जल प्रचार अच्छी तरह से काम करता है। ये कुछ पौधे हैं जिनके लिए मैं प्रयोग कर रहा हूं। मैं नाम नहीं जानता क्योंकि ये सड़क के किनारे से लिए गए थे। यह कटिंग चार सप्ताह से पानी में है। कोई जड़ नहीं है, लेकिन कटिंग स्वस्थ है। यह एक और पौधा है जिसमें पांच सप्ताह के बाद जड़ें निकली हैं।
यह एक और पौधा है जिसे सिंडाप्सिस कहा जाता है। मैंने गर्मियों में इस पौधे को लगभग खो दिया था। सौभाग्य से मैंने स्टेम को बचा लिया और तुरंत पानी डाल दिया। एक स्टेम मर गया, लेकिन दूसरे स्टेम ने मुझे एक पत्ता दे दिया है। मैं बहुत खुश हूं। यह भी सुनिश्चित करें केवल तना पानी में है, पत्तियां नहीं। यह मेरा फिलोडेंड्रन हार्ट लीफ है। मुझे लगता है कि तना बोतल के अंदर गिर गया और इसमें नई पत्तियां हैं, इसलिए इसे बाहर निकाल लेंगे, अन्यथा पत्तियां पानी के नीचे सड़ जाएंगी। जैसा कि मैंने कहा कि कई पौधे आसानी से पानी में जड़ें जमा सकते हैं, लेकिन जड़ें निकलने के बाद उनमें से अधिकांश को मिट्टी में स्थानांतरित किया जाना चाहिए। जैसे कि यह पौधा जड़ें निकलने के बाद छोटे तने को काटने से उग आया है। मैंने अब इसे मिट्टी में डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ नई वृद्धि हुई है। यह तरीका बहुत अच्छा काम करता है।
तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।